हम अक्सर ये सुनते आये हैं कि बच्चों को काटून न देखने थी इससे बच्चों की मानसिक विकास रुख जाती है बच्चे बिगड़ जाते हैं लेकिन यूपी के लखनव में एक बच्चे ने फेमस काटून डोरे मौन देख कर खुद की जान बचा दी दरसल बीते दिन राजधानी लखनव में पांच मंजिला आलाया अपार्टमेंट अचानक डेह गया इस भीशन हाथसे में दो महिलाओं की मौत हो गई जबकि 14 लोगों को बचाया गया इस हाथसे में सपा प्रवक्ता अब्बास हैदर का 6 वर्ष ये बच्चा मुस्तफा भी शामिल है बच् खुद मुस्तफा ने बताया मुस्तफा ने कहा जब पांच मंजिला आलाया अपार्टमेंट हिल रहा था तो वो बेड के नीचे छिप गया था उसने बताया कि वो एक काटून देखता है जिसमें बताया गया था कि भुकम के समय क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहि जैसे ही उसे लगा कि इमारत हिल रही है उसे याद आ गया और वो तुरंद बेड के नीचे छिप गया था मुस्तफा ने बताया वो डर गया था लेकिन उसे काटून शो डोरे मौन का एक एपिसोड याद आया जिसमिन नोबिता को भुकम के तौरान बेड के नीचे शरन लेकर खुद को बचाने के बारे में सिखाया गया था एक सेकंड बरबाद किये बिना वो बेड के नीचे छिप गया बेड के नीचे छिपने के दोरान मुस्तफा ने कहा कि उसने अपनी मा को दोड़ते हुए देखा और देखते ही देखते पूरी इमारत टह गई और सब कुछ अंधेरा हो गया। उसे कुछ भी आद नहीं आ रहा था कि उसके बाद क्या हुआ लेकिन देखा कि कुछ अजनबी उसे कहीं ले जा रहे है। सूचना नहीं है। ये हाथसा इतना भयंकर था कि लखनव में बिल्डिंग गिरने की ये घटना जिसने भी देखी वो सहम गया। जो HDRF और HDRF की टीम है वो लगातार रिस्क्यू कर रही है। दो मंजले पे रहने वाले हैदर अपास का जो परिवार है उनकी पत्मी उज्मा हैदर और उनकी माँ इसमें रही थी। बिल्डिंग गिरने की वज़े से इन दोनों की मौत हो चुकी है। लेकिन जो 6 साल का मुस्तफा है उसकी इसमें जान बजगे। दोनों की सिविल होस्पितल में उसका इलाज चल रहा है। हालत खत्रे से बाहर बताई जा रही है। लेकिन जैसा कि मुस्तफा ने बताया कि जो डोरेमन कॉाटून है उसमें जो सीक मिली थी। उसकी वज़े से उसकी जान बजगे ये। क्योंकि डोरेमन कॉाटून में चिखाया गया था कि जब भूकम पाता है तो किस तरीके से अपनी जान बचाई जाए। तो उसको देखने से कहीन है कि उसको कुछ सीक मिली और उसकी जिंदगी पचलेगी। लखनों सब्सक्राश्यमट कि मिरेगे।